अश्टक को श्री हनुमान के भक्त और भक्ति में रुची रखने वाले लोग पढ़ सकते हैं। यह अश्टक हनुमान जी की महिमा और महत्व को गाने और स्तुति करने के लिए हैं। और इसका पार्ट उनकी कृपा को प्राप करने में मदद कर सकता है। हनुमान अश्टक का पार्ट भक्ति भाव और श्रद्धा के साथ किया जाता है। और यह आपको आध्यात्मिक उन्नती की दिशा में मदद कर सकता है। इसके अलावा यह अश्टक विभिन परिस्थितियों में भी पठा जा सकता है। जैसे की सुख, दुख, संकट यह अमस्याओं के समय में। यदि आप हनुमान अश्टक का पार्ट करने का विचार कर रहे हैं तो यह आपके आध्यात्मिक अनुभव को मदबूत कर सकता है। और आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन ला सकता है। हनुमान अश्ट पढ़ने के क्या लाव हैं? हनुमान जी हमारी रक्षा करते हैं। इस अश्टक के पार्ट से हनुमान जी को प्रसंद किया जाता है। इसके पार्ट से आपके मन से शत्रु का भय कम होता है एवं आपको स्ट्रेस नहीं होता। आपका हर कारे जो की किसी अच्छे कारे के लिए किया जा रहा हो वो बिना किसी रुकावट के पूरा हो जाता है अगर आपको हमेशा कोई न कोई चिंता सताती रहती है तो आपको इस अश्टक का पाठ हवस्य करना चाहिए क्योंकि इसके पाठ से मन शान्त होता है माता सीता ने महाबली हनुमान जी को अश्ट सिध्धी और नव निधी की प्राप्ति का वर्दान दिया था श्री हनुमान चालीसा में श्री गोस्वामित तुझ सिदास जी लिखते भी है कि अश्ट सिध्धी नौ निधी के दाता अस बर दीन है जान की माता कहते हैं जब कोई अपने कश्टों से मुक्ति की कामना लेकर हनुमान जी की शरण में जाते हैं वे माता सीता के आशीरवाद से ही उनके सारे दुख दर्द दूर कर देते हैं जाने हनुमान जी कौन कौन सी अश्ट सिध्धियां है इन आठ सिद्धियों के स्वामी है महाबली हनुमान जी जिनके कारण वे बड़े बड़े असाधारन कार्यों को पल भर में कर सकें एत अनिमा इस सिद्धि के बल पर हनुमान जी कभी भी अति सूक्ष्वरूप धारन कर सकते हैं इसी सिद्धि का उप्योग करके हनुमान जी समुद्र पार कर लंका पहुंचे थे और सीता जी पता लगाया था थोए यह आँ